ओके डियर स्टूडेंट, आपके बायोकेम टेस्ट सीरीज का बायोकेम सेकंड का केमिस्ट्री का जो सेकंड पेपर है जीओसी वाला, उसका सॉल्यूशन अपन देखते हैं। पेपर आपको सबको पता है, NCERT बेस्ड आ रहे हैं CLC के। फर्स्ट पेपर था नोमेनक्लेचर और आइसोमेरिज्म का, बहुत छोटे छोटे पॉइंट पर, छोटे छोटे कंसेप्ट पर NCERT के एक एक लेटर, वर्ड, टर्म से और आपको क्वेश्चन फ्रेम करके दिए। इसी तरह जो इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट, जिसको जनरली सभी जगह, सभी कोचिंग में बच्चे, टीचर सभी जीओसी के नाम से जाना जाता है। वैसे NCERT में हेडिंग इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट और जीओसी हेडिंग के बजाय इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट हेडिंग है, और इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट हेडिंग से ही बहुत सारी कंसेप्ट कनेक्ट होते हैं, कोरिलेट होते हैं कि इसमें इलेक्ट्रॉन के डिस्प्लेस अपने मिड पोजीशन से इधर उधर डिस्टर्ब हो जाने से मॉलिक्यूल पर क्या इंपैक्ट आता है, उसकी स्टेबिलिटी पर, रिएक्टिविटी पर, उसके एसिडिक स्ट्रेंथ पर, उसकी बेसिसिटी पर, बॉन्ड लेंथ पर, बॉन्ड ऑर्डर पर, ये सारी चीजें हैं। तो इस टॉपिक के अंदर जो अपने 90 क्वेश्चन है, पूरी कोशिश की गई है कि हर क्वेश्चन NCERT की लाइन से आपको फ्रेम करके दिया गया है। बहुत अच्छे क्वेश्चन है, एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है, एग्जाम जैसे क्वेश्चन पूछता है उसी के लेवल के क्वेश्चन है, ना NEET के लेवल से अपर है ना डाउन है। तो let's start. Question number first. Question number first कह रहा है maximum minus I effect. Minus I effect का ये आप सब जानते हो ऑर्डर होता है, ये आपके सेवेंथ rank पर होता है, ये नाइन्थ rank पर होता है, हेलोजन सिक्स rank पर होता है। ये कौन सी rank पर होता है? सेकंड rank का है, इसीलिए ये सबसे मोस्ट पावरफुल इफेक्ट कौन से में हो गया? माइनस आई में। ओके, इसके बाद में बात करते हैं question number second. Question number second के अंदर पूछा गया इंडक्टिव इफेक्ट के अंदर क्या इन्वॉल्व है, अबाउट इंडक्टिव इफेक्ट। डिस्प्लेसमेंट है सिग्मा इलेक्ट्रॉन का रिजल्टिंग इन पोलराइजेशन, बिल्कुल राइट है, सिग्मा इलेक्ट्रॉन ही डिस्प्लेस होते हैं और पार्शियल डिस्प्लेसमेंट होता है, पार्शियल पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज आता है। Displacement of pi electron no, delocalization of sigma electron yes, delocalization of pi electron no. तो बेटा जी दो ऑप्शन तो कैंसिल हो गए इसमें से, और जो आंसर में जो राइट के लिए जो कॉम्पीट कर रहे हैं, फाइट कर रहे हैं, वो ऑप्शन फर्स्ट एंड थर्ड। अब फर्स्ट और थर्ड में, थर्ड भी बहुत अच्छा है, लेकिन फर्स्ट इसको और अच्छा मोर करेक्ट हो गया, रिजल्टिंग इन पोलराइजेशन। ठीक है, थर्ड में इतना ही है डीलोकलाइजेशन, तो delocalization of sigma electron first में भी है, लेकिन उसके बाद उसका रिजल्ट भी यहाँ पर ऐड कर दिया है। यहाँ पर अच्छी लाइन, अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन फ्रेम किया है, एकदम एकदम न्यू क्वेश्चन है। ठीक है, NCERT की लाइन से, इंडक्टिव इफेक्ट के अंदर से लाइनों से और स्टेटमेंट का अच्छा क्वेश्चन, बहुत एग्जाम के हिसाब से बहुत, और right answer first.
इसके बाद हम बात करते हैं question number third, correct statement about hyper conjugation. Sigma pi conjugation, बिल्कुल सही बात है। C H bond, C H bond का सिग्मा इलेक्ट्रॉन इधर पाई प्लस या फ्री रेडिकल के साथ कॉन्जुगेशन के कारण ट्रांसफर होता है। Notice due to delocalization of sigma and pi bond, okay, ये भी होता है। नो बॉन्ड रेजोनेंस ये भी बोला जाता है, बेकर नाथन इफेक्ट ये भी बोला जाता है। तो all options are correct, all statement are correct. ये भी अच्छा क्वेश्चन था हाइपर कॉन्जुगेशन की थ्योरी से, थ्योरेटिकल क्वेश्चन बनाए गए। Which of the following ion is most reso stabilize? Reso stabilize कौन होगा जिसमें रेजो से स्टेबलाइज हो? Reso stabilize only one ion ही है, फिनॉक्साइड आयन, तो आंसर विल बी। इसके बाद में कहा गया है कि इन कंपाउंड में कार्बन मार्क्ड विद, ठीक है, एस्ट्रिक्स स्टार इसको किया गया है, expected to have greater positive charge. Greater positive charge, carbon पर पॉजिटिव चार्ज तब आएगा जब कार्बन से बॉन्डेड मोर ईएन हो। ऐसा यहां भी है, ये तो ऑप्शन वैसे ही कैंसिल हो गया, और इन दोनों में भी है, लेकिन ब्रोमीन के बजाय क्लोरीन ज्यादा मोर ईएन है, तो आप ऑप्शन जो फाइट में है वो फर्स्ट और थर्ड है, लेकिन यहाँ क्लोरीन और कार्बन के बीच में डिस्टेंस ज्यादा हो गया, यहाँ कार्बन और क्लोरीन के बीच में डिस्टेंस पास पास है, इसलिए क्लोरीन की जो विड्रॉइंग का जो इंपैक्ट इस कार्बन पर आएगा वो अच्छा आएगा, तो आंसर विल बी थर्ड। इसके बाद में बात करते हैं कि next question, which of the following compound carbon को मार्क किया है, स्टार किया है, मोस्ट इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी। यहाँ स्टार कार्बन sp2 है, यहाँ स्टार कार्बन sp2 है, यहाँ sp3 और यहाँ sp, अपन सब जानते हैं sp3, sorry sp triple bonded carbon sp, यहाँ percentage of s character electronegativity more होगी, तो यहाँ पर जो चार्ज होगा वो ज्यादा होगा, आंसर विल बी थर्ड। इसके बाद में बात करते हैं stability of following alkene. Alkene की stability increase, increasing order. Alkene, alkene में आप सबको पता है, अल्कीन में सारा खेल हाइपर कॉन्जुगेशन का चलता है। चार पांच अल्कीन देकर के वो stability, reactivity, heat of hydrogenation, heat of combustion, ये सारा अल्कीन के अंदर किसके बेस पर कंपैरिजन होता है, हाइपर कॉन्जुगेशन, वो अल्फा एच पे डिपेंड करता है। यहाँ पर अल्फा एच आपके कितने हो गए, नाइन हो गए, ठीक है, यहाँ पर अल्फा एच ट्वेल्व हो गए, तो सेकंड में अल्फा एच सबसे ज्यादा है, तो सेकंड सबसे आगे हो, सेकंड सबसे आगे हो। कई बार बेटा जी, ठीक ना, बहुत सारे क्वेश्चंस का एक ही ऑप्शन राइट होता है तो वो वहां से पकड़ा जाता है। सेकंड सबसे ज्यादा आगे हो, सेकंड सबसे ज्यादा होगा, एक ही ऑप्शन के अंदर है, बाकी फिर आप अल्फा एच को कंपेयर करोगे। इसके बाद इसके पीछे फोर्थ आ जाएगा, फोर्थ के बाद में यहाँ सिक्स थर्ड आ जाएगा और यहाँ सबसे कम थ्री, तो ये आ जाएगा, ठीक है। बहुत सिंपल सा कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। लेकिन इसके बाद में कह रहा है कि which of the following carbanion expected to most stable. Carbanion किससे स्टेबल होगा, माइनस आई से, माइनस एम से, ठीक है। तो यस, इसके अंदर देखो सी एन पैरा पर है, ऑर्थो पर है। सीएन के बजाय ज्यादा विड्रॉइंग कौन है, NO2 है। NO2 में पैरा पर है, ऑर्थो पर है, माइनस एम तो दोनों जगह डिस्टेंस पे डिपेंड करता नहीं, इक्वल स्टेबलाइज करेगा। ऑर्थो पर NO2 का क्या कर जाएगा, माइनस आई और अच्छा काम कर जाएगा, तो ये आंसर विल बी सेकंड। इसके बाद में ये आपके एग्जाम से पूछा हुआ क्वेश्चन है। एग्जाम के अंदर इस तरह के NEET 22 में और NEET 23 में लगातार क्वेश्चन आ रहे हैं। एरोमेटिक, एरोमेटिसिटी लास्ट ईयर पूछा गया कल रूल, तो वहां से अच्छा बहुत प्यारा क्वेश्चन NCERT की लाइन से डिजाइन किया है। Which of the following structure are aromatic in nature, ये एग्जाम का पूछा हुआ क्वेश्चन ही है। इनमें से कौन कौन सी जो फॉलोइंग स्पीसीज है वो एरोमेटिक है। ये वाली एरोमेटिक हो जाएगी, ये वाली भी एरोमेटिक हो जाएगी, ये आपके एंटी एरोमेटिक हो जाएगी, अकल रूल फॉलो नहीं होंगे। यहाँ पाई का नंबर कैसा हो जाएगा, इवन हो जाएगा। अकल रूल तभी फॉलो होता है जब पाई का नंबर कैसा हो, ओड हो। यहाँ टू और ये नेगेटिव पाई का जैसे काउंट हो जाएगा, यहाँ थ्री है। इसमें क्या है, इसमें देखो यहाँ पर इस पार्ट के अंदर कॉन्जुगेशन ही टोटल कंप्लीट प्रेजेंट नहीं है, और जब मॉलिक्यूल में टोटल पूरे साइकिल में कॉन्टिन्यूस कॉन्जुगेशन एब्सेंट हो तो वो तो वैसे एरोमेटिसिटी के चांस नहीं है। ये एरोमेटिक नहीं होगा और ये एरोमेटिक नहीं होगा, ए और बी होगा। तो ए और बी, ए और बी कौन से ऑप्शन में है, सेकंड ऑप्शन में, तो सेकंड ऑप्शन राइट होगा। इसके बाद में मैच करना है इनको। फ्री रेडिकल आप सब जानते हो, फ्री रेडिकल sp2 hybrid होता है, प्लेनर होगा, तो फर्स्ट तो सी से मैच हो जाएगा। कार्बेनाइन पायरामिडल होता है, ठीक है, सेकंड ए से मैच हो जाएगा। कार्बोकैटायन, कार्बोकैटायन भी फ्री रेडिकल की तरह प्लेनर होता है, तो फर्स्ट और थर्ड तो सी से मैच करें, फर्स्ट और थर्ड तो सी से मैच करें, और जो सेकंड है, सेकंड है वो ए से मैच करें, तो ऑप्शन विल बी फोर। इसके बाद हम बात करते हैं electrophile, electron rich no deficient होता है, लेविस बेस नहीं लेविस एसिड होता है ना, लोन पेयर एक्सेप्टर होता है इलेक्ट्रोफाइल, डोनर बेस हो जाएगा, तो ये लेविस एसिड होता है। एंड इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज, ये बात फिर भी जमती है। ए नेगेटिव चार्ज स्पीसीज नहीं, इलेक्ट्रोफाइल पर जनरली कौन सा चार्ज होता है, पॉजिटिव, तो ये भी रॉन्ग हो गया। तो आपके राइट इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट के बारे में राइट स्टेटमेंट कौन हो गया, थर्ड हो गया। इसके बाद हम बात करते हैं next, which of the following statement false statement है। फ्री रेडिकल कार्बेनाइन और कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट है, बिल्कुल राइट है। Reaction between methane and chlorine sunlight presence में फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से होती है, बिल्कुल सही है। फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन का एग्जांपल है। Electronegative atom in the carbon chain produce plus I effect, ऐसा नहीं होता है। इलेक्ट्रोनेगेटिव प्लस आई की जगह क्या करेगा, माइनस आई, ये आपका फॉल्स हो गया, रॉन्ग हो गया। होमोलाइटिक फिशन हमेशा आपको फ्री रेडिकल देता है, ये आपका राइट हो गया। तो फॉल्स पूछा है तो कौन सा स्टेटमेंट हो गया, third statement.
इसके बाद में बात करते हैं इंक्रीजिंग स्टेबिलिटी। इंक्रीजिंग स्टेबिलिटी यहाँ रिंग, तीन रिंग का रेजो, फिर दो रिंग का रेजो, नहीं तीन रिंग का रेजो ज्यादा स्टेबल होगा, या यहाँ से गड़बड़ हो गया। यहाँ पर दो से तीन का सही है, लेकिन रेजोनेंस पीछे रह जाना, हाइपर कॉन्जुगेशन आगे चला जाना, यहाँ ये गड़बड़ हुआ है। फोर्थ ऑप्शन में ठीक है, यहाँ ये गड़बड़ हो गया, यहाँ पर ज्यादा अल्फा एच होंगे तो इसकी स्टेबिलिटी ज्यादा है, ठीक है, लेकिन ये गड़बड़ हुआ है, दो रिंग का रेजो ज्यादा, तीन का रेजो ज्यादा स्टेबल होना चाहिए, तो यहाँ ये गड़बड़ हुआ है। तो फिर आपका ऑप्शन कौन सा राइट बचता है? फर्स्ट ऑप्शन, एक तो यहाँ सिक्स का अल्फा एच हो, एक नाइन अल्फा एच हो, फिर रेजो आ जाए, दो रिंग का रेजो और तीन रिंग का रेजो, फर्स्ट ऑप्शन। इसके बाद हम बात करते हैं विच इज मोस्ट एसिडिक, कौन मोस्ट एसिडिक है? ऑर्थो इफेक्ट से आपको पता है कौन ज्यादा एसिडिक होता है, सेकंड ऑप्शन ज्यादा एसिडिक होता है। ऑर्थो पोजीशन पर कोई बल्कि ग्रुप आ जाता है तो रेजो रुक जाता है, ये COH आउट ऑफ प्लेन हो जाता है। COH का जो इस रिंग का जो COH के लिए या COO के लिए रिंग का जो प्लस एम था वो रुक जाएगा, क्योंकि COH को आउट ऑफ प्लेन लेके चला जाएगा। कौन सा ग्रुप? NO2 ग्रुप, और आउट ऑफ प्लेन चला जाएगा तो रिंग का प्लस एम उसको प्रोवाइड नहीं हो पाएगा, कॉन्जुगेट बेस में नेगेटिव चार्ज पहले के बजाय कम इंक्रीज होगा, तो रेजो रुक जाएगा, steric inhibition in resonance. Ortho ortho पर बड़े बल्कि ग्रुप आ जाने से बेंजोइक एसिड का एसिडिक स्ट्रेंथ इंप्रूव होकर बाकी इसके और अदर आइसोमर्स के कंपैरेटिव आगे चला जाता है। Ortho substituted benzoic acid is more acidic than meta para and benzoic acid itself. तो ये आपका सेकंड ऑप्शन राइट हुआ। इसके बाद में इनकी न्यूक्लियोफिलिसिटी को अरेंज करना है। न्यूट्रल के बजाय आपको पता है नेगेटिव चार्ज की डोनेटिंग टेंडेंसी नेगेटिव न्यूक्लियस को ज्यादा सर्च करेगा, तो ये तीनों नेगेटिव आगे आएंगे। नेगेटिव में भी ये रेजो से स्टेबलाइज होगा, या रेजो नहीं होंगे, ये दोनों आगे होंगे। यहाँ भी ये सी एच थ्री का जो डोनेशन है प्लस आई ये नेगेटिव चार्ज को और इंप्रूव करेगा। कुल मिला के फोर्थ सबसे आगे हो, फोर्थ सबसे आगे हो, ये ऐसा इन दोनों ऑप्शन में है। फोर्थ के जस्ट बाद में कौन हो, थर्ड हो, थर्ड के बाद में सेकंड हो, और फिर ये फर्स्ट हो, तो ऑप्शन विल बी फोर्थ। इसके बाद में फिर वही मैचिंग टाइप का क्वेश्चन है, बहुत बेसिक टर्म से इनको कनेक्ट किया है, बहुत प्यारा और NCERT की लाइन से डिजाइंड क्वेश्चन है। नॉन बेंजीनोइड एरोमेटिक ये ट्रोपोलोन हो जाएगा, ए के साथ एस मैच होगा। एलिसाइक्लिक कंपाउंड इसके साथ पी मैच हो जाएगा, बेंजीनोइड एरोमेटिक कंपाउंड इसके साथ क्यू हो जाएगा, और हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड, हेट्रोसाइक्लिक और एरोमेटिक कंपाउंड इसके साथ कौन हो जाएगा, आर हो जाएगा। तो ए के साथ एस, बी के साथ पी, ए के साथ एस, बी के साथ पी, सी के साथ क्यू और डी के साथ आर। ये आपका सेकंड ऑप्शन मैचिंग करना है। इसके बाद में कह रहा है कि आप इसको कहां पर लेके जाओ, होमोलाइटिक। होमोलाइटिक हमेशा फ्री रेडिकल देता है, फ्री रेडिकल दोनों फ्री रेडिकल कार्बन पर भी और हाइड्रोब्रोमीन पर भी। ये आपका कौन सा ऑप्शन हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। इसके बाद में इनको मैच करना है कॉलम को।
Only sp3 hybridization, sp3 hybridization किसमें आ जाएगा, CH4 में, या इससे आर हो जाएगा। रेजोनेंस, रेजोनेंस कहां पर होगा, बेंजीन में होगा, इससे पी मैच हो जाएगा। ट्रिपल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड कहां पर है, क्यू में मैच हो जाएगा। और हाइपर कॉन्जुगेशन, हाइपर कॉन्जुगेशन कहां पर है, ये रहा एस के अंदर हो जाएगा। तो ये आपके मैचिंग हो गया। इसके बाद में कह रहा है कि ये रेजोनेंस के बारे में स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन है। Resonating structure should have approximately equal energy, बिल्कुल सही बात है। रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर का जो एनर्जी लेवल है वो अप्रोक्सीमेट इक्वल होता है। In resonance structure the constituent atom must be in the same position, बिल्कुल एटम वहीं पर रहते हैं, इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेसमेंट होता है। इंडक्टिव इफेक्ट, रेजोनेंस मैंने कहा था ना कि जीओसी के बजाय इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट आपको हर जगह कनेक्टिविटी कंसेप्ट और कोरिलेशन देता है। रेजोनेंस है आपका, इंडक्टिव इफेक्ट है, मीजोमेरिक है, इलेक्ट्रोमेरिक, इन सब में इलेक्ट्रॉन का डिस्प्लेसमेंट होता है, ना कि एटम्स का। एटम अपनी ही जगह पर अपनी पोजीशन पर फिक्स रह करके इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करते हैं, तो जो कॉन्स्टिट्यूएंट एटम्स हैं वो अपनी जगह पर रहते हैं। In resonance structure they should not, there should not be same number of electron pair, ये रॉन्ग है, ठीक है ना। रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स के अंदर इलेक्ट्रॉन का जो नंबर है वो तो सेम ही रहेगा, बस इलेक्ट्रॉन की पोजीशन बदलती है, ट्रांसफर होता है, इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट होता है, तो इलेक्ट्रॉन का नंबर चेंज नहीं होता, इलेक्ट्रॉन की पोजीशन चेंज होती है, तो ये आपका रॉन्ग हो गया। Third, resonance structure should differ only in the location of electron around the constituent atom, ये बहुत प्यारा स्टेटमेंट है। फोर्थ, कोरा इलेक्ट्रॉन की लोकेशन चेंज होती है, इलेक्ट्रॉन का नंबर चेंज नहीं होता, एटम का नंबर चेंज नहीं होता, एटम की पोजीशन चेंज नहीं होती, एनर्जी अप्रोक्सीमेट इक्वल या अप्रोक्सीमेट इक्वल होती है, तो फॉल्स कौन सा हो गया, थर्ड हो गया। इसके बाद में बात करते हैं स्टेबिलिटी ऑफ आइसोब्यूटाइलिन। अब मैंने आपसे कहा था ना अल्कीन, अल्कीन के अंदर तो आपको पता ही है कौन सा आता है, हाइपर कॉन्जुगेशन चलता है। इसके बाद में ये कह रहा है कि ये जो कार्बोकैटायन है लेस स्टेबल, इनमें से किसमें, इसमें किसमें, इसमें खुद में अल्फा एच कितने हैं, सिक्स, तो ये उससे कम स्टेबल होगा जिसमें अल्फा एच सिक्स से ज्यादा हो। सिक्स से ज्यादा अल्फा एच कहां पर है, थर्ड, तो ये जो गिवन है ये किससे कम स्टेबल होगा, थर्ड से। इसके बाद हम बात करते हैं stability of alkyl carbocation can be explained by carbocation. Carbocation की स्टेबिलिटी को इंडक्टिव इफेक्ट और हाइपर कॉन्जुगेशन दोनों से एक्सप्लेन किया जाता है। Which of the following is most stable species, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, इसमें कॉन्जुगेशन, रेजोनेंस, मेसोमेरिक इफेक्ट और हाइपर कॉन्जुगेशन दोनों का इन्वॉल्वमेंट है। यहाँ पर जो ये है, यहाँ पर इसको इस ओ का क्या मिल जाएगा, बैक बॉन्डिंग मिल जाएगी, और इधर से आपको इसके सिक्स अल्फा एच का हाइपर कॉन्जुगेशन मिल जाएगा। इसको कॉम्पीट कर रहा है थर्ड ऑप्शन। थर्ड ऑप्शन में भी स्टूडेंट्स बैक बॉन्डिंग मिल रही है, लेकिन यहाँ पर अल्फा एच कम हो गई, यहाँ पर अल्फा एच कितने हो गए, थ्री ही हो गए, इसलिए ज्यादा स्टेबल कौन हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं which of the following statement is correct.
That is more stable than that, no, यहाँ पर क्या लग जाएगा, इसका माइनस आई लगेगा ऑक्सीजन का, तो ये लेस स्टेबल हो जाएगा। C H three is less stable than that, no, ये ज्यादा स्टेबल होगा, इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन ज्यादा होगा। C H two C is more stable than that, ये बिल्कुल राइट है, यहाँ रेजो होगा तो ये ज्यादा स्टेबल होगा। इस पर plus more stable than that, no, ये sp हाइब्रिड है, मोर ईएन, और ये sp2 है, लेस ईएन, लेस ईएन पे पॉजिटिव ज्यादा जचता है, तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, थर्ड। इसके बाद में कह रहे हैं among the following structure which is not permissible resonance structure. और तो चलो सब कुछ हो, लेकिन बहुत सिंपल सी बात है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हो, कोई सी स्ट्रक्चर हो, कोई एटम है तो उसको अपनी वैलेंसी से तो बहुत ज्यादा बॉन्ड बना नहीं सकता। आपको पता है नाइट्रोजन कभी भी पेंटावैलेंट तो हो नहीं सकता, तो इस सेकंड ऑप्शन में नाइट्रोजन की वैलेंसी कितनी हो रही है, फाइव, तो ऐसा हो ही नहीं सकता, तो ये आपका ये परमिसिबल नहीं है, इसको परमिशन नहीं मिलेगी। इसके बाद में कह रहा है, ये एग्जाम का आया हुआ क्वेश्चन है, NEET ट्वेंटी के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है, tertiary butyl carbocation is more stable than secondary butyl carbocation because of tertiary butyl के अंदर, टर्सरी ब्यूटाइल के अंदर क्या हो जाएगा, अल्फा एच का नंबर कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, और सेकेंडरी ब्यूटाइल के अंदर, सेकेंडरी ब्यूटाइल के अंदर अल्फा एच का नंबर कितना होगा, फाइव। अल्फा एच से hyper conjugation due to hyper conjugation, प्यारा क्वेश्चन बहुत। Which of the following C H bond has lowest bond dissociation energy, वो बॉन्ड अच्छे से जल्दी इजीली कम एनर्जी से चटक जाएगा, जिसके चटकने के बाद में इंटरमीडिएट अच्छा स्टेबल हो। यहां से ये वाला बॉन्ड, क्योंकि इस बॉन्ड के चटकने से जो इंटरमीडिएट बनेगा वो कैसा बनेगा, टर्सरी, तो ज्यादा स्टेबल हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन। इसके बाद हम बात करते हैं CC bond length. Bond length bond order की हमेशा इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है ना। अल्केन सिंगल बॉन्ड होगा, बेंजीन में पार्शियल डबल बॉन्ड होगा, अल्कीन में कंप्लीट डबल बॉन्ड होगा और अल्काइन में ट्रिपल बॉन्ड होगा। तो इधर जाने पर, इधर जाने पर, सेकंड ऑप्शन में इधर जाने पर बॉन्ड ऑर्डर बढ़ता जा रहा है तो बॉन्ड लेंथ घटती जाएगी। इधर जाने पर बॉन्ड लेंथ घट रही है तो इधर आने पर बॉन्ड लेंथ क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो सेकंड ऑप्शन में इधर जाने पर बॉन्ड लेंथ घट रही है, इधर जाने पर बॉन्ड लेंथ बढ़ रही है, second option. Bond length bond order chemical bonding में पढ़ते हो, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी की एप्लीकेशन है। इसके बाद में बात करते हैं the correct order of plus M effect. वो जल्दी डोनेट करेगा जहां पर नेगेटिव चार्ज होगा, नेगेटिव आगे आएगा, ठीक है। फाइट में ऑप्शन सेकंड और फोर्थ है। वो नेगेटिव के बाद में एन का ज्यादा होगा और फिर ओ का, क्योंकि एन थर्ड तीसरे नंबर का कंजूस है और ऑक्सीजन दूसरे नंबर का, तो फोर्थ ऑप्शन राइट है। इसके बाद हम कह रहे हैं which of the following statement से लिया गया है, plus I effect decrease the stability of carbocation, नहीं प्लस आई इंक्रीज करेगा, plus I effect increase the stability of carbocation बिल्कुल बढ़ाएगा, करेक्ट ये है। Minus I effect decrease the stability of carbanion, minus I बढ़ाता है। कार्बोकैटायन, कार्बोकैटायन में फायदा मिलता है धक्के से, प्लस से, प्लस आई से।
और माइनस में फायदा मिलता है माइनस आई से, ठीक है। The plus I effect increase acidic strength, नहीं, एसिडिक स्ट्रेंथ प्लस आई नहीं बढ़ाता, एसिडिक स्ट्रेंथ हमेशा विड्रॉइंग ग्रुप बढ़ाता है, माइनस आई है, माइनस एम है, इस तरह से। तो करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा हो गया? करेक्ट स्टेटमेंट हो गया second, the plus I effect increase the stability of carbocation, carbocation की स्टेबिलिटी को प्लस आई बढ़ाता है। बात करते हैं about inductive effect, which of the following statement are correct. Partial displacement sigma electron का डिस्टेंस इस पर डिपेंड होता है, arise due to difference electron negativity से राइज होता है, परमानेंट इफेक्ट होता है। तो ये आपके सारे के सारे ऑप्शन राइट हो गए, चारों A B C D correct. Okay, इसके बाद में ये भी बहुत प्यारा क्वेश्चन NCERT की लाइनों से एकदम न्यू और डिजाइंड क्वेश्चन है स्टूडेंट्स। क्या कह रहा है? Complete transfer of pi bond, किसके बारे में? मीजोमेरिक पाई ट्रांसफर होता है, कंप्लीट ट्रांसफर होता है, कॉन्जुगेशन के कारण ही होता है, ये डिस्टेंस पर डिपेंड नहीं करता, इंडिपेंडेंट है, परमानेंट है। चार इफेक्ट में से I, am और एच परमानेंट होते हैं, इलेक्ट्रोमेरिक ही टेम्परेरी होता है। तो यहाँ भी आपके चार ऑप्शन राइट है, आंसर will be third. इसके बाद हम बात करते हैं about hyper conjugation, which of the following are correct statement. Hyper conjugation के बारे में कंप्लीट ट्रांसफर है, सी एच बॉन्ड का होता है, कॉन्जुगेशन के कारण होता है, कॉन्जुगेशन तीन चीजों के साथ होता है, पाई कार्बोकैटायन और carbon free radical. A right, B right, distance independent, बिल्कुल डिस्टेंस पे डिपेंड नहीं करता, ये भी राइट है, ये भी परमानेंट है, तो ए बी सी डी सारे के सारे राइट। अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन सारे के सारे अच्छे हैं, अल्टीमेट है, सब क्वेश्चन NCERT की लाइनों से नए फ्रेम कर करके आपको दिए हैं। Chloroacetic acid is stronger acid than acetic acid, chlorine के माइनस आई से समझा जाएगा, तो ये माइनस आई इफेक्ट इसको एक्सप्लेन करेगा। Electron density on benzene ring of toluene, toluene के अंदर, टोलुइन के अंदर क्या होता है? टोलुइन के अंदर बेंजीन पर क्या आ जाता है? सी एच थ्री ग्रुप आ जाता है। सी एच थ्री ग्रुप ये कौन सा हो गया? सी एच, सी एच एक छोड़कर के पाई के साथ, सी एच बोले तो क्या है? हाइपर कॉन्जुगेशन, और सी एच थ्री का प्लस आई भी होता है। तो टोलुइन के अंदर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है, ये किससे समझा जा सकता है? Inductive effect as well as hyper conjugation, इससे समझा जाता है। इसके बाद में बात करते हैं which of the following statement are correct. Generally M effect is more powerful effect, बिल्कुल सही है, but in case of halogen ये भी सही है, हेलोजन में आई डोमिनेंट कर जाता है। हेलोजन ग्रुप वीक डीएक्टिवेटर है, बिल्कुल सही है। OH ग्रुप स्ट्रॉन्ग एक्टिवेटर है, प्लस एम से है। NH2 group plus M है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, ये भी सही है। तो सारे ऑप्शन राइट हो, थर्ड ऑप्शन। इसके बाद में बात करते हैं the correct increasing order of basic strength. Basic strength में क्या करेगा? सी एच थ्री राइज करके थर्ड सबसे आगे चला जाए, थर्ड सबसे आगे चला जाए, एक ही ऑप्शन राइट है, लेकिन तीनों चेक कर लेते हैं, सेकंड सबसे पीछे हो और फर्स्ट बीच में, इसका माइनस एम इसको पीछे लेके चला जाएगा, इसका प्लस एच और प्लस आई इसको आगे लेके चला जाएगा। 37, 38। एसिडिक स्ट्रेंथ, एसिडिक स्ट्रेंथ बात कर रहे थे बेटा जी अभी अभी, ओ सी एच थ्री पीछे ले जाएगा और एन ओ टू आगे ले जाएगा, ठीक है जी। इसके अंदर ओ सी एच थ्री नहीं, ये गड़बड़ कर दिया, यहाँ ओ सी एच थ्री इससे आगे नहीं होगा, पीछे होगा, इन दोनों का इक्वल नहीं होगा। तो बेटा जी कौन सा ऑप्शन राइट हुआ? फर्स्ट। ये आपके NCERT, twelfth NCERT carboxylic acid, twelfth NCERT के अंदर पेज नंबर 380 पर ये क्वेश्चन यू का यू है, वहां से पूरा का पूरा NCERT का क्वेश्चन को क्वेश्चन में कन्वर्ट कर दिया है। इसके बाद हम बात करते हैं the oxygen atom in phenol. Phenol के अंदर ऑक्सीजन एटम, फिनॉल के अंदर ऑक्सीजन एटम, ये twelfth NCERT second lesson page number 335, 336 से आपका उठाया हुआ क्वेश्चन NCERT की लाइन से फ्रेम क्वेश्चन किया है हमने। आ, मतलब क्या करता है ऑक्सीजन एटम के बारे में फिनॉल में हैज मोर डोमिनेटिंग रेजोनेंस, बिल्कुल सही है, देन इंडक्टिव इफेक्ट, उसका माइनस आई होता है और प्लस एम होता है, डोमिनेंट कौन कर जाता है, रेजोनेंस कर जाता है, थर्ड ऑप्शन। इसके बाद हम बात करते हैं इस तरह का कर्व, ये भी बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ठीक है। NCERT वही ट्वेल्थ NCERT, ट्वेल्थ NCERT के पेज नंबर 380 पर उसने फिनॉक्साइड और कार्बोक्सिलेट आयन को क्या किया है, कंपेयर किया है। वहां दो टर्म दिए हैं, फिनॉक्साइड में नॉन इक्विवेलेंट और कार्बोक्सिलेट में क्या होता है इक्विवेलेंट रेजो, और जो इक्विवेलेंट रेजो होता है तो उनका सब कुछ सेम होता है, सारी चीजें सेम होती हैं। ये कर्व से पकड़ में आएगा, ये कर्व उसके लिए होगा जिसकी दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हो और दोनों की एनर्जी सेम है, मतलब दो इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। ये कौन सा ऑप्शन हो गया, सेकंड ऑप्शन हो गया। इसके बाद हम बात करते हैं 41, which of the following statements are correct. Phenoxide ion में इक्विवेलेंट रेजो है, ये भी आपका वही पेज नंबर 380 ट्वेल्थ NCERT की लाइनों से फ्रेम क्वेश्चन है। इन कार्बोक्सिलेट आयन इक्विवेलेंट, ये सही है, ये रॉन्ग हो गया। फिनॉक्साइड में नॉन इक्विवेलेंट होता है, अल्कोक्साइड में रेजो एब्सेंट होता है, ये भी राइट है। Carboxylate ion more stable than phenoxide ion, ये भी सही है। तो एक रॉन्ग है, B C D, B C D second option right है। इसके बाद हम बात करते हैं 42, which of the following statement are correct. Electromeric effect occurs in the presence of nucleophile और इलेक्ट्रोफाइल, बिल्कुल सही है। During electromeric effect complete pi bond transfer होता है, बिल्कुल सही है। During hyper conjugation complete transfer of sigma electron C H bond के होते हैं, ये भी सही है। इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट ही टेम्परेरी होता है, बाकी तीन परमानेंट होते हैं, ये भी सही है। तो सारे के सारे ऑप्शन राइट हो गए, ए बी सी डी। ये भी बहुत प्यारा और एकदम न्यू क्वेश्चन है, कहीं भी किसी भी जगह नहीं है, NCERT में है, NCERT की लाइनों को उठाकर स्टेटमेंट बनाए गए हैं। इसके बाद में बात करते हैं नेक्स्ट, ये भी ये भी प्यारा डिजाइन क्वेश्चन है बिल्कुल। ये जो ग्रुप है इन सबका प्लस एम होता है, ठीक है जी, इन ग्रुप का सबका माइनस एम होता है। ये इन रिंग में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का ऑर्डर ये होता है, ये भी राइट है।
इसके बाद में कह रहा है कि इसके बगल में सेकंड नंबर पर जो ये कार्बन है ये मोस्ट एसिडिक हाइड्रोजन है, बिल्कुल सही है। CHO का विड्रॉइंग इफेक्ट जस्ट पड़ोस में लग रहा है, अच्छा लगेगा। हेलोजन डीएक्टिवेटर है, बेंजीन से पीछे चला जाएगा। OH का प्लस एम और N का प्लस एम इसमें ज्यादा होता है, ये दोनों आगे आएंगे इस तरह से। तो ये option A B C D सारे के सारे ऑप्शन राइट है, फोर्थ ऑप्शन हुआ। इसके बाद हम बात करते हैं among the following PK is minimum. PK minimum हो इसका मतलब के मैक्सिमम हो, के मैक्सिमम हो मतलब धांसू एसिड हो, स्ट्रॉन्ग एसिड हो। स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा होता है आप सब जानते हो, ठीक है। अल्कोहल, अल्काइन और आपका फिनॉल से कौन आगे होगा, कार्बोक्सिलिक। और कार्बोक्सिलिक में भी आपको सबको पता है फॉर्मिक एसिड तो बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। कार्बोक्सिलिक एसिड्स के अंदर फॉर्मिक एसिड सबसे मोस्ट एसिडिक होता है। यहाँ डायलॉग भी बनता है कि कार्बोक्सिलिक एसिड में सबसे चिंटू, सबसे स्मॉलर एसिड कार्बोक्सिलिक एसिड सबसे खतरनाक एसिड होता है, सबसे मोस्ट एसिडिक होता है, सबसे ज्यादा के होता है, के सबसे ज्यादा होता है, तो पी के सबसे क्या हो जाता है, मिनिमम। तो आपका सेकंड ऑप्शन अच्छा क्वेश्चन है, NCERT की वहां लाइन से वही पेज नंबर 380, 381 से NCERT की लाइन से फ्रेम क्वेश्चन किया गया है। इसके बाद में बात करते हैं electron density. Electron density Cl से NO2 के आगे होना ये गड़बड़ हो गया, ठीक है जी। NO2 CH3 Cl का CH3 से आगे होना ये गड़बड़ हो गया, ठीक है जी। इसके बाद में क्या कहते हैं, Cl का पीछे होना, CHO और CHO से आगे NO2 का होना ये गड़बड़ हो गया। NO2 सबसे पीछे हो, फिर Cl हो, फिर CH3 और फिर NHCH3 हो, ये बिल्कुल सही है, ऑप्शन फोर्थ हो गया। इसके बाद हम बात करते हैं करेक्ट नॉन पोलर, ये फर्स्ट सबसे आगे स्टेबल हो जाए, इसके बाद में पोलर, पोलर में फिर ऑक्टेट कंप्लीट सेकंड हो, फिर इसके बाद में charge distribute according to nature हो, कार्बन पर प्लस हो और ऑक्सीजन पर, कार्बन पर प्लस हो और ऑक्सीजन पे माइनस हो, या कार्बन पर माइनस और ऑक्सीजन पे प्लस, तो थर्ड सेकंड में से थर्ड फोर्थ में से थर्ड आगे हो जाएगा। इन सभी में नॉन पोलर फर्स्ट है, फर्स्ट सबसे आगे हो, एक ही ऑप्शन है, फर्स्ट आगे हो, फिर सेकंड हो, फिर थर्ड हो, फिर फोर्थ हो। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है ये भी NCERT की लाइन से और NCERT एग्जाम्पलर के अंदर से उठाया क्वेश्चन है। Among the following amine the strongest base is, strongest base यहाँ पर लोन पेयर डीलोकलाइज है, लोन पेयर डीलोकलाइज है, इन दोनों के बजाय तो ये दोनों आगे होंगे। अब इन दोनों के अंदर भी यहाँ भी नाइट्रोजन sp3 हाइब्रिड है और यहाँ भी sp3 हाइब्रिड है, लेकिन साइकिल में ये जो ग्रुप का जो धक्का है प्लस आई इफेक्ट है, ये लोन पेयर को इंक्रीज करके इसकी बेसिसिटी को बढ़ा देगा, इसलिए जो आपका ये साइक्लिक अमाइन है ये ज्यादा हो जाएगा। फोर्थ ऑप्शन राइट है।
बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, NCERT twelfth page number three double nine पर यूं का यूं NCERT के लाइन पेज से उठाया हुआ क्वेश्चन है, एग्जाम में बार बार आता है, ठीक है कि नहीं। कहां पर पूछा गया है? एक्वस मीडियम है, आपको सबको पता है एक्वस मीडियम में टू डिग्री आगे होता है, बाद में अगर मिथाइल हो तो वन डिग्री आगे हो जाता है और इथाइल हो तो थ्री डिग्री आगे हो जाता है, टू डिग्री निश्चित आगे होगा। यहाँ पर इथाइल के केस में नंबर आता है दो सौ तेरह, टू वन थ्री, टू वन थ्री, ठीक है जी। इथाइल में, इथाइल में थ्री आगे हो जाएगा, दो सौ इकतीस, टू थ्री वन। मिथाइल में होता है ये तो दो सौ तेरह, इथाइल में दो सौ इकतीस होगा, इथाइल में दो सौ इकतीस होगा, थर्ड ऑप्शन। ओके, इसके बाद हम बात करते हैं स्टेटमेंट की। आर ओ आर यहाँ पर, यहाँ पर लोन पेयर है, न्यूक्लियोफाइल होगा। आर सी एच ओ में, आर सी एच में आप सब जानते हो सी पर प्लस ओ पर माइनस, ओ माइनस न्यूक्लियोफाइल और C plus electrophile, electrophile as well as nucleophile. C L N O two electrophile है, R O H R electrophile, R O H nucleophile है। ऑप्शन सी कैंसिल हो गया, ए और बी राइट हो गए। कौन कौन से राइट हो गए? ए और बी राइट हो गए, सेकंड ऑप्शन ओनली ए और बी राइट हो गए। इसके बाद हम बात करते हैं इन नेगेटिव चार्जेस की, या नेगेटिव चार्ज यहाँ क्लोरीन विड्रॉ कर रहा है, यहाँ फ्लोरीन विड्रॉ कर रहा है और यहाँ दो फ्लोरीन विड्रॉ कर रहे हैं। ये सबसे ज्यादा विड्रॉ कर जाएंगे नेगेटिव चार्ज को, फ्लोरीन खींच जाएगा। नेगेटिव चार्ज कम होगा, चार्ज कम होगा तो पोटेंशियल एनर्जी कम होगी, तो स्टेबिलिटी ज्यादा हो जाएगी। तो स्टेबिलिटी की बात कर रहा है, ठीक है कि नहीं है। By dispersal of charge which of the following carboxylate ion is most stable, fourth हो जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं इक्यावन, इक्यावन में कह रहा है कि कपल है, सेकंड वाले क्या कह रहा है among the given pair in which pair second compound is more acidic than first. Second compound का एसिडिक स्ट्रेंथ किससे ज्यादा हो? फर्स्ट से हो। तो इसमें फर्स्ट में देखो, फर्स्ट में ये CN के कारण फर्स्ट ज्यादा एसिडिक होगा, यहाँ आपके इस CO के कारण यहाँ भी फर्स्ट ज्यादा होगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ बात करें NO2, NO2 के कारण यहाँ भी ये फर्स्ट ज्यादा होगा। इन सभी के अंदर फर्स्ट ज्यादा एसिडिक आ रहा है। वो कह रहा है among the given pair in which pair second compound ज्यादा एसिडिक होना चाहिए। सेकंड कंपाउंड कहाँ ज्यादा एसिडिक हो जाएगा? यहाँ ज्यादा हो जाएगा, क्योंकि यहाँ फर्स्ट को किसने गड़बड़ कर दिया? सी एच थ्री ने गड़बड़ कर दिया। इसके बाद में फिर मैचिंग का अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ फ्लोरीन का जो माइनस आई है इस, इस पॉजिटिव चार्ज को डिस्टेबलाइज करेगा। A destabilize due to inductive effect, A किससे मैच कर जाएगा? थर्ड से। ये आपका मीजोमेरिक इफेक्ट होगा, ये मीजोमेरिक से स्टेबलाइज है, stabilize due to mesomeric effect fourth. यहाँ ये कौन सा कार्बोकैटायन है? सेकेंडरी कार्बोकैटायन फर्स्ट से मैच हो गया, और ये कौन सा हो गया? टर्सरी कार्बोकैटायन, ये किससे मैच हो गया? थर्ड से मैच हो गया। इसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं, ये आपके एग्जाम का क्वेश्चन है, पिछली बार NEET 23 में पूछा गया है, इलेवेंथ NCERT से क्वेश्चन फ्रेम है, इलेवेंथ NCERT में पेज नंबर थ्री डबल नाइन पर आप देखेंगे तो मिलेगा। कंसीडर द फॉलोइंग स्पीसीज, कौन कौन अकल को फॉलो करती हैं? अकल को फॉलो वही करती हैं जिसमें पाई बॉन्ड का नंबर ओड होना चाहिए। फर्स्ट फॉलो करेगा आपका, सेकंड फॉलो करेगा, थर्ड नहीं करेगा, फोर्थ नहीं करेगा, ये सिक्स भी नहीं करेगा, ये फिर आपका ये फिफ्थ कर जाएगा, इसके बाद में थ्री टू फाइव और टू सेवन ये कर जाएगा। तो फर्स्ट, सेकंड, फिफ्थ और फोर्थ कितने फॉलो कर रहे हैं, फोर स्पीसीज। इसके बाद हम बात करते हैं 52, 54 हीट ऑफ हाइड्रोजिनेशन, जो अल्किन जितनी कम स्टेबल होगी, जिसमें जितने कम अल्फा एच होंगे कम स्टेबल होगी, हाइड्रोजन के साथ रिएक्टिव होगी तो हीट उतनी ज्यादा आएगी। सबसे कम अल्फा एच फोर्थ में है, फोर्थ की रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा है, फोर्थ की रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा है ये वाला। इसके बाद में फर्स्ट आ जाएगा तीन अल्फा एच, इसके बाद में फिर थर्ड फोर्थ में से आएगा, थर्ड के अंदर और फोर सेकंड के अंदर अल्फा एच सिक्स सिक्स है, लेकिन ये सिक्स सिक्स की स्टेबिलिटी कम, रिएक्टिविटी ज्यादा, थर्ड और इसके बाद में लास्ट में आ जाएगा सेकंड, तो ये वाला ऑर्डर बन जाएगा। इसके बाद में बात करते हैं 55, what is the correct और डिक्रीजिंग ऑर्डर स्टेबिलिटी ऑफ फॉलोइंग। सीधी सी बात है, यहाँ तो स्टेबिलिटी ज्यादा होगी क्योंकि जस्ट बगल में इसका बैक बॉन्डिंग मिल जाएगी। सेकंड सबसे आगे हो, इसके बाद में ये खिंचाई करके इसको पीछे लेके चला जाएगा थर्ड को, सेकंड सबसे आगे हो, थर्ड सबसे पीछे हो और फर्स्ट बीच में हो, second first third fourth option. इसके बाद हम बात करते हैं the correct stability order of carbanion. Carbanion की स्टेबिलिटी का ऑर्डर, यहाँ NO2 माइनस एम से खिंचाई करेगा, यहाँ माइनस आई से खिंचाई करेगा, माइनस एम नहीं होगा सॉरी मेटा पर है तो माइनस आई, लेकिन NO2 का माइनस आई जोरदार होता है, इसका सेवेंथ rank पर होता है, इसका सिक्स rank पर होता है। NO2 सबसे आगे हो, फर्स्ट फिर सेकंड फिर थर्ड, फर्स्ट सबसे आगे हो, फिर सेकंड हो, फिर थर्ड हो और फोर्थ सबसे लास्ट में हो। फर्स्ट का सबसे आगे होना और फोर्थ का सबसे पीछे होना, दो ही ऑप्शन फाइट में है, लेकिन फर्स्ट के जस्ट बाद में सेकंड हो, सेकंड के बाद में थर्ड हो, ऐसा ये आपके थर्ड ऑप्शन के अंदर मिल पा रहा है। इसके बाद हम बात करते हैं question number 57, CO2 gas को कौन डिकम्पोज करेंगे? आप सब जानते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड, और कार्बोक्सिलिक एसिड से स्ट्रॉन्ग एसिड। ट्वेल्थ NCERT के अंदर पेज नंबर 379 वाले पेज से NCERT की लाइन से डिजाइन फ्रेम क्वेश्चन है। कार्बोक्सिलिक एसिड और कार्बोक्सिलिक से स्ट्रॉन्गर एसिड कर देंगे, अल्कोहल पीछे होता है, एनिलीन वैसे बेस होता है, फिनॉल भी कार्बोक्सिलिक से पीछे होता है, ये पिक्रिक एसिड जरूर कार्बोक्सिलिक से डोमिनेट करता है। तो कार्बोक्सिलिक एसिड और कार्बोक्सिलिक एसिड से स्ट्रॉन्गर एसिड हैं वो तो कार्बोनेट बाइकार्बोनेट को डिकम्पोज कर देते हैं और उसे वीक एसिड डिकम्पोज नहीं कर पाते हैं। Pyridine is less base than diethylamine because pyridine has aromatic, इससे बेसिसिटी पर कोई इंपैक्ट नहीं आता, साइक्लिक स्ट्रक्चर ये भी इस बात का रीजन नहीं है, ठीक है। पायरिडीन के अंदर क्या है, नाइट्रोजन sp2 हाइब्रिड है और डाइथाइल में sp3, तो यहां से चेंज आया है। Lone pair of nitrogen is delocalise, delocalise नहीं, पायरिडीन में नाइट्रोजन, ये भी आपका जो इस इस रीजन का जो रीजन है एग्जैक्ट वो आपका थर्ड ऑप्शन है। कौन सा ऑप्शन है? Third option. इसके बाद हम बात करते हैं which of the following compound are aromatic. Aniline होता ही है, पायरिडीन होता ही है, फ्यूरान होता ही है, पायरोल होता ही है, सारे हो गए तो ए बी सी डी हो गए, कहाँ दिक्कत आई है। ये भी आपके इलेवेंथ NCERT के अंदर से उठाया questions है, ये भी आपके इलेवेंथ NCERT वहां हाइपर कॉन्जुगेशन वाले पेज पर इलेवेंथ NCERT में पेज नंबर 354 से उठाया questions है। कॉन्जुगेटेड अल्काडाइन बिल्कुल सही है। Isolated which of the most stable, most conjugated ही होगी, ठीक है, आइसोलेटेड नहीं होगी, क्यूमुलेटिव नहीं होगी, ऑल आर इक्वल नो, कौन सा ऑप्शन जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं 61 इलेक्ट्रोफाइल, ये आपका है, ये आपका, ये आपका है, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, सभी इलेक्ट्रोफाइल हो। इसके बाद हम बात करते हैं द टाइप ऑफ इंटरमीडिएट, आपको पता ही इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट है, ये यहाँ अटैक करेगा और प्लस आएगा तो सी प्लस बनेगा, कौन से डिग्री का बनेगा, secondary, secondary carbocation, answer will be first. इसके बाद हम बात करते हैं ये आपका ब्रेड्स रूल हो गया, ब्रिज हेड के साथ sp2 डबल बॉन्ड आएगा नहीं तो प्लस के साथ इधर ये तीन अल्फा एच है, एक अल्फा एच यहाँ पर है, अल्फा एच कितनी हो गई चार, और अल्फा एच ही तो पार्टिसिपेट करती है, तो जितनी बार अल्फा एच उतनी बार हाइपर कॉन्जुगेशन और उतनी बार ही hyper conjugative structure. Bredt's rule कह रहा है कि ये ब्रिज हेड वाला जो एच है ये पार्टिसिपेट नहीं करता, ठीक है। इसके बाद में बेसिसिटी का ऑर्डर है, बहुत सिंपल सा ऑर्डर है, ठीक है। पायरोल एरोमेटिक ये तो सबसे पीछे चला जाएगा, एस तो सबसे पीछे हो, एस सबसे पीछे, दो ही ऑप्शन में आंसर इनमें से जाएगा। इसके और बाद में बात करें पी सबसे आगे हो, पी सबसे आगे है, पी के बाद में कौन हो, आर हो, और पी और आर, आर के बाद में फिर क्यू हो, और क्यू के बाद में सबसे लास्ट में सेकंड ऑप्शन। अच्छा questions है, वही NCERT की लाइनों से उठाया हुआ questions है बिल्कुल। Order of stability alkene, number of alpha H, number of alpha H सबसे ज्यादा फर्स्ट में, फर्स्ट सबसे आगे हो, फर्स्ट सबसे आगे हो, ऑप्शन यही फाइट में है। और इसके बाद में कौन हो, सेकंड हो, सेकंड हो, इसके बाद में फिर कौन हो, इसके बाद में कौन हो, stability six alpha S, six alpha S, फिर इसके बाद में स्टेबिलिटी की बात करें तो सिस और ये क्या हो जाएगा ट्रांस, तो सिस और ट्रांस में से स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा हो जाती है, फोर्थ की ज्यादा हो जाती है, ट्रांस की ज्यादा हो जाएगी, और थर्ड सबसे पीछे हो, सबसे पहले फर्स्ट हो, फिर आपका अल्फा एच कम किसमें, सेकंड में, इन दोनों में बराबर है, लेकिन ट्रांस की स्टेबिलिटी सिस से ज्यादा होती है और थर्ड सबसे पीछे हो जाएगा। ये वाला ऑप्शन किसमें हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन। अच्छा question, alkene hyper conjugation alpha H के नंबर के बेसिस पर बात कर रहे हैं, ठीक है कि नहीं, बॉन्ड लेंथ की। यहाँ पर सिंगल बॉन्ड होगा, यहाँ रेजो से पार्शियल डबल बॉन्ड आ जाएगा, यहाँ ज्यादा रेजो ज्यादा पार्शियल डबल बॉन्ड आ जाएगा, पार्शियल डबल बॉन्ड करेक्टर बढ़ेगा तो बॉन्ड लेंथ घट जाएगी। तो सबसे ज्यादा बॉन्ड लेंथ ए में होगी, इसके बाद में बी में होगी और फिर इसके बाद में सी में होगी। सबसे ज्यादा ए में, फिर उससे कम बी में और सबसे कम सी में, ये ऑप्शन हो जाएगा। रेजोनेंस बढ़ता गया, डबल बॉन्ड करेक्टर बढ़ता गया तो बॉन्ड लेंथ घटती गई। इसके बाद हम बात करते हैं, ये ये भी आपका ऑर्थो इफेक्ट है।
कार्बोक्सिलिक एसिड, बेंजोइक एसिड में steric inhibition in resonance S I R लगता है, यहाँ प्रोटोनेशन को रोका जाता है। वहां ऑर्थो पर बल्कि ग्रुप रेजोनेंस को रोक देता है, यहाँ ऑर्थो पर बल्कि ग्रुप प्रोटोनेशन को रोक देता है, वो एसिडिक स्ट्रेंथ को बढ़ा देता है और ये प्रोटोनेशन को घटा देता है। ये मोर बेसिक हो जाएगा, बिल्कुल सही statement. Due to SIP effect basicity decrease होती है, आर भी सही है और आर है जो एक का best explanation, answer will be first. इसके बाद हम बात करते हैं chloroform most acidic than fluoroform, बिल्कुल सही है। क्लोरीन थ्री थर्ड पीरियड का वैकेंट डी ऑर्बिटल रेजोनेंस होता है, फ्लोरीन के अंदर नहीं हो पाता है, तो बिल्कुल सही है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ फ्लोरीन मोर, ये भी राइट है, लेकिन ये इसका रीजन नहीं है। रीजन क्लोरोफॉर्म का ज्यादा एसिडिक होने का रीजन है क्लोरीन का थर्ड पीरियड का होना, वैकेंट डी ऑर्बिटल की फैसिलिटी होना और वैकेंट डी ऑर्बिटल रेजोनेंस का मिलना, तो दोनों राइट है, लेकिन आर इसकी एक्सप्लेनेशन नहीं है, तो क्या चला जाएगा, ए और आर राइट है but R is not the correct explanation, second option जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं, ये एग्जाम का पूछा क्वेश्चन है, ये आपके NCERT first lesson halide, halide का जब क्लासिफिकेशन है वहां पर ये तमाम तरह के हेलाइड दे रखे हैं, aryl, allylic, vinylic, double bonded carbon, double bonded carbon के जस्ट बगल में कार्बन और sp3, इसको क्या बोला जाता है, एलाइलिक, क्या बोला जाता है, एलाइलिक। इसके बाद हम बात करते हैं which of the following compound are more acidic than H2O। Water के बजाय कौन कौन ज्यादा एसिडिक होता है, ये आप रटते हो अल्कोहल में एक्सेप्शनल केस होता है, एक्सपेरिमेंटल एक्सपेरिमेंटल डेटा है, ये आपका ए आगे हो जाएगा, कार्बोक्सिलिक एसिड भी ज्यादा होगा वाटर से तो, और फिनॉल भी ज्यादा होगा, ए की वाटर से कम होगा सी, बाकी सभी ए और बी और डी ये तीनों के तीनों वाटर से ज्यादा एसिडिक होंगे। इसके बाद बात करते हैं which of the following is most acidic compound. Most acidic compound NO2, NO2, इनके चक्कर में आप पढ़े ही नहीं, इन तीनों रिंग में रेजो नहीं है, यहाँ इसके कॉन्जुगेट बेस में रेजो हो जाएगा, इसीलिए ये चला जाएगा। बहुत सिंपल सा, लेकिन कई बार छोटी छोटी गलतियां करा देते हैं क्वेश्चन। ये भी आपका फिनॉल के अंदर से NCERT के पेज से उठाया क्वेश्चन है, फिनॉल आपके पेज नंबर 3356 से लिया गया है क्वेश्चन। इसके बाद बाद में बात करते हैं इनके अंदर, इनके अंदर आपको सबको पता है, इनके अंदर बेटा जी यस, एक तो ये बेंजाइलामाइन, ये भी लोकलाइज है और ये भी लोकलाइज है, तो फर्स्ट आगे होगा और सेकंड पीछे होगा, फर्स्ट आगे हो सेकंड पीछे हो, फर्स्ट आगे सेकंड पीछे, ऐसा एक ही ऑप्शन है, और चेक कर लेते हैं, फिर थर्ड आएगा और अमाइड सबसे पीछे चला जाता है, फोर्थ आएगा। इसके बाद बात बात करते हैं पी के, के ये के सबसे कम होगा इसका थर्ड का, तो ये पी के में सबसे आगे आ जाएगा, थर्ड सबसे आगे एक ही ऑप्शन है। इसके बाद में एसिटिक एसिड का आ जाएगा, इसके बाद में फिनाइल एसिटिक एसिड का आ जाएगा, और यहाँ पर ये स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, मतलब इन सभी में तो इसका पी के सबसे कम होगा, ठीक है जी। तो थर्ड ये वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन। इसके बाद बात करते हैं करेक्ट बेसिसिटी का। अमाइन, अमाइन और अमाइड, अमाइड सबसे पीछे होगा, बी सबसे पीछे हो, ए और सी आगे, और ए और सी में भी सी डी लोकलाइज है एक जगह, तो सी आगे हो तो क्या हो जाएगा, सी ए और बी, क्या हो जाएगा, C A B, third option. इसके बाद बात करते हैं 75, 75 में आपको पता है अमाइडीन, यहाँ पर इसका जो प्रोटोनेशन के बाद जो इसका कॉन्जुगेट एसिड बनेगा उसमें इक्विवेलेंट रेजोनेंस होगा, इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से ये प्रोटोनेशन बहुत जल्दी करेगा, प्रोटोनेशन जल्दी करेगा तो बी आगे हो जाए और ए और सी इक्वल हो, बी का आगे होना एक ही ऑप्शन है। इसलिए मैं कह रहा हूँ स्टूडेंट बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं NEET के अंदर भी जिनके अंदर सिंगल करेक्ट होता है, एक ही एक ही करेक्ट होता है। इसलिए बहुत सारी चीजों, बहुत सारे क्वेश्चन को अगर हल्का सा भी हमारा इंटरेस्ट हो, कंसंट्रेशन हो, कॉन्फिडेंस से उसको डील करें, है ना, थोड़ा सा भी अगर हम हमारा आईक्यू रखें तो बहुत सारे क्वेश्चन का सिंगल करेक्ट होता है, देखने से आंसर आ जाता है। 76 बेसिसिटी सी की सबसे आगे होगी, फिर यहाँ एन की, एन का माइनस आई काम करेगा और फिर ओ का माइनस आई काम करेगा, ओ का माइनस आई सबसे ज्यादा होगा तो सी की सबसे आगे हो, फिर ए की हो और फिर बी की हो, सी ए बी, सी ए बी, ये वाला ऑप्शन ये चला जाएगा। इसके बाद बात करते हैं कि इसके अंदर पाई एक छोड़ के तो रेजोनेंस से पार्शियल डबल बॉन्ड करेक्टर आ जाएंगे, तो इसका क्लीवेज बहुत मुश्किल होता है। Cleavage of CCl bond in that is difficult, बिल्कुल सही बात है, पार्शियल डबल बॉन्ड करेक्टर आ जाएंगे, डिफिकल्ट होगा। Partial double bond character are present in CCl bond due to resonance, ये भी सही है, ए भी सही है और आर भी सही है, आर ए का Best एक्सप्लेनेशन भी है, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, ठीक है ना। ये भी इलेवेंथ NCERT के अंदर हाइपर कॉन्जुगेशन रेजोनेंस वहां से उठाया हुआ क्वेश्चन है, वहां से डिजाइन क्वेश्चन है, इलेवेंथ NCERT से रेजोनेंस के अंदर से उठाया क्वेश्चन है, एकदम नया क्वेश्चन है। अरेंज द फॉलोइंग, इसमें बेंजाइल हो जाएगा, फिर एलाइल हो जाएगा, फिर आपका मिथाइल हो जाएगा, फिर विनाइल हो जाएगा। फोर्थ सबसे आगे हो, फिर आपका थर्ड हो, फिर आपका फर्स्ट हो और सेकंड सबसे पीछे हो। फोर्थ, थर्ड, फर्स्ट, सेकंड, ये आपका फोर्थ ऑप्शन हो गया। इसके बाद बात, बात करते हैं कि ये इस तरह का कार्बोकैटायन है, ये रीअरेंजमेंट होगा। कार्बोकैटायन आपको पता है शिफ्टिंग रीअरेंजमेंट करता है, अल्फा एच बढ़ाएगा, इसे सबसे Best कहां पर रुकेगा, यहाँ पर रुकेगा, ये यहाँ पे कहां पे जाके रुक रहा है, इस वाले में, इसमें अरेंज हो जाएगा। इसके बाद बात, बात करते हैं वही अल्फा एच, अल्फा एच कितने हो गए, यहाँ पर 12 हो गए, यहाँ पर 9 हो गए, यहाँ पर कितने हो गए 6 हो गए, और यहाँ पर कितने हो गए 6 हो गए। 12 और 12 कितने हो गए 4, 24, 24 और 9 कितने हो गए 33 हो गए। बाद में बात करते हैं CC bond length in propene that which is little shorter than CC bond length in ethane. Ethane के अंदर सिंगल बॉन्ड होता है, वहां पर इतनी होती है, और इथीन के अंदर या प्रोपीन के अंदर ये थोड़ी सी लिटिल शॉर्टर हो गई, 149 हो गई। तो ये 149 क्यों हुई, शॉर्टर क्यों हुई, इसका रीजन क्या है? इसका रीजन है प्रोपीन हाइपर कॉन्जुगेशन। ये भी आपके हाइपर कॉन्जुगेशन के अंदर इलेवेंथ की NCERT से लाइन से क्वेश्चन को फ्रेम किया है। बड़ा यूनिक और बड़ा प्यारा और एकदम NCERT की लाइन से फ्रेम्ड क्वेश्चन है स्टूडेंट्स। इसके और बाद बात करते हैं हाईएस्ट पी के, जिसका लोएस्ट के हो, लोएस्ट के हो, एसिडिक स्ट्रेंथ डाउन हो। एसिडिक स्ट्रेंथ डाउन कहां पर होगी? जब फ्लोरीन दूर से रह के खिंचाई करेगी, पास से खिंचाई, पास से माइनस आई ज्यादा काम करेगा, एसिडिक स्ट्रेंथ को राइज कर देगा, के इंक्रीज हो जाएगा तो पी के मिनिमम हो जाएगा। यहाँ पी के वैल्यू क्या चीज हो, हाईएस्ट हो, पी के ए हाईएस्ट तब होगा जब के ए लोएस्ट होगा, और के ए लोएस्ट जब होगा जब एसिडिक स्ट्रेंथ डाउन होगा। एसिडिक स्ट्रेंथ डाउन तब होगा जब माइनस आई कम काम करे, माइनस आई काम तब करेगा जब डिस्टेंस दूर हो। ऐसा किसमें है? थर्ड ऑप्शन में। इसके बाद बात करते हैं सोडियम कार्बोनेट, ये भी एसिडिक, ये भी एसिडिक, ये भी एसिडिक, ये भी एसिडिक, लेकिन आपको पता है कम से भी कम कार्बोक्सिलिक एसिड और उससे स्ट्रॉन्ग एसिड, सल्फोनिक और कार्बोक्सिलिक ही डिकम्पोज करेंगे, दो ही काम आएंगे। तो यहाँ पर सोडियम बाइकार्बोनेट कितनी बार काम आएगा? दो ही मोल काम आएंगे। इसके बाद बात करते हैं, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, ओ का क्या काम करेगा? माइनस आई काम करेगा, ओ का माइनस आई काम करेगा। तो थर्ड और सेकंड आगे हो और फर्स्ट सबसे पीछे हो, फर्स्ट सबसे पीछे दो ऑप्शन में है। इन दोनों के अंदर यहाँ थर्ड में ऑक्सीजन दूर है और इसके अंदर ऑक्सीजन पास आ गई, तो सेकंड आगे हो, second third first, second third first आपका थर्ड ऑप्शन एसिडिक स्ट्रेंथ। फिर वही विच कंपाउंड नॉट एरोमेटिक नहीं है, कौन एरोमेटिक नहीं है? ये एरोमेटिक है, ये एरोमेटिक है, ये वाला भी एरोमेटिक है, इसमें यहाँ इस वाले पोर्शन में रेजोनेंस ही नहीं है, जब पूरी रिंग में रेजो ही नहीं होगा तो वो एरोमेटिक ही नहीं होगा, सिंपल सी बात है। एग्जाम का पूछा हुआ क्वेश्चन है, NEET 22 में आया हुआ क्वेश्चन है। इसके और बात, बात, बात करते हैं strongest nucleophile. Nucleophile nucleus plus की जरूरत किसको होगी? प्लस की जरूरत उसको होगी lone pair, lone pair, lone pair और लोन पेयर। क्लोरीन काफी बड़े साइज का एटम अपने लोन पेयर को सस्टेन कर लेगा। ऑक्सीजन और नाइट्रोजन में कौन जल्दी से डोनेट करना चाहेगा? जो कम कंजूस होगा। ऑक्सीजन सेकंड मोस्ट और नाइट्रोजन थर्ड मोस्ट, तो कौन हो जाएगा? फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं correct order of basic strength. Basicity का ऑर्डर, बेसिसिटी का ऑर्डर आपको सबको पता है, ये डीलोकलाइज है, सॉरी लोकलाइज है, रेजोनेंस में नहीं है। थर्ड सबसे आगे हो, थर्ड के बाद में फिर सेकंड हो, फिर फोर्थ हो, ठीक है, थर्ड, इसके बाद में सेकंड, फिर फोर्थ, और NO2 के माइनस एम के कारण ये सबसे लास्ट चला जाएगा, इस तरह से हो जाएगा।
इसके बाद बात करते हैं which of the following statement is not correct for a nucleophile. Nucleophile is Lewis acid, no, nucleophile Lewis base होगा, डोनेट करेगा। अमोनिया न्यूक्लियोफाइल है, बिल्कुल सही है। Nucleophile attack low electron density centre, बिल्कुल सही बात है। Nucleophile are not electron sucking, electron seeking नहीं करते, इलेक्ट्रॉन को सीक नहीं करते, इलेक्ट्रॉन की तलाश नहीं करते, क्योंकि इनके पास खुद के पास इलेक्ट्रॉन होता है। तो बाकी सभी राइट है। न्यूक्लियोफाइल इज लेविस बेस और यह लेविस एसिड, तो कौन सा रॉन्ग हो गया? फर्स्ट ऑप्शन रॉन्ग हो गया, रॉन्ग ही उसने पूछा है, ठीक है, नॉट करेक्ट। इसके बाद बात करते हैं ऑर्डर ऑफ स्टेबिलिटी, ये इनॉल कंटेंट से है, ये आपका बीटा डाइकार्बोनिल है। बीटा डाइकार्बोनिल के मिड वाली एच को लेकर ये इनॉल बनाया गया है, ये आपका 70% तक बन जाता है, तो ये खुद कितना बचेगा 30%। और ये वाला इनॉल है, और ये इनॉल भी कहाँ से है, ये वाली, इस वाली एच से, इस वाली मतलब एक तरह से क्या हो गया, साइक्लिक कार्बोनिल, मोनोकार्बोनिल का, तो ये करीब करीब बनता है 1%। इस हिसाब से इनका अरेंज हो जाएगा, second sorry third second first third फिर सेकंड फिर फर्स्ट, तो क्या हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप्शन। इसके बाद बात करते हैं 90, 90 की बात करते हैं, कौन सी butene, but two ene, C H three C H double bond C H और सी एच थ्री, क्या हो गया 1 2 3 और 4। अब यह देख लो यहाँ पर, यहाँ पर कौन सा है, C one C two bond is a S P three S P three C ना, सी टू एस पी थ्री होगा ही नहीं, सी टू कौन सा होगा, एस पी टू होगा। C two C three bond is a S P three S P two sigma bond, ये आपका सी टू, ये आपका सी टू और ये सी थ्री, सी टू और सी थ्री दोनों S P two S P two होंगे, no. C one C two, C one C two bond is a S P three S P two sigma bond, यहाँ पर सिंगल है, सिग्मा है, जिसमें सी वन एस पी थ्री है और सी टू एस पी टू है, बिल्कुल सही बात है। C two C three bond, C two C three double bond वाला, S P two S P two pi bond, pi bond pi bond में एस पी टू मतलब हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल पार्टिसिपेट करते नहीं, अनहाइब्रिड या नॉन हाइब्रिड ऑर्बिटल पार्टिसिपेट करते हैं, इसलिए जो फोर्थ ऑप्शन है वो भी कैसा हो गया, रॉन्ग हो गया। तो यहाँ राइट कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया। आप ब्यूटूइन बना ले, चार कार्बन है, चारों का बॉन्ड स्ट्रक्चर देख लें, हाइब्रिड स्टेट चेक कर लें, और हाइब्रिड स्टेट से ये बस आपका स्टेटमेंट चला जाएगा। इस तरह स्टूडेंट्स ये आपका बायोकेम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री टॉपिक था, इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट, इलेवेंथ NCERT का टॉपिक है। इलेवेंथ में मुश्किल से 5-6 पेज के अंदर इसकी थ्योरी है, 5-6 पेज की थ्योरी से 90 क्वेश्चन फ्रेम करना और उसको एकदम NCERT ओरिएंटेड, NEET ओरिएंटेड रखना वेरी टफ जॉब। लेकिन हमने कोशिश करी है कि उस 5-6 पेज में से भी आपको सारे क्वेश्चन NCERT ओरिएंटेड मिले, NEET ओरिएंटेड मिले, अच्छे नए क्वेश्चन मिले, आपको कुछ क्वेश्चन के थ्रू अपने कंसेप्ट को और शार्प करने का मौका मिले, तो ये आपको सॉल्यूशन भी दे दिया। Okay, thank you, bye bye.